दोस्तों नमस्कार। ये जो अभी बिग बैश का मैच आप अगला देखेंगे, ये मैच नंबर 47 सिडनी थंडर और होबार्ट हरिकेन्स के बीच में। तो इस मैच का वेन्यू चेंज कर दिया गया है आज। पहले ये मैच सिडनी शो ग्राउंड पे था, अब मार्वल स्टेडियम मेलबॉर्न पे है। तो उससे कोऑर्डिनेट चेंज होने से हमें बहुत दिक्कत हो जाती है। तो दोबारा एनालाइज किया है इसको। तो हमारा नंबर है six three seven eight one six nine six four two. तो आप इस मैच में देखेंगे, मैच काफ़ी इंटरेस्टिंग मैच है। तो इसमें आप देखेंगे दस पंद्रह से दस पचास के बीच में ए एस सी डोमिनेट कर रहा है हाई। अब आप रन लाइन्स को अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। अगर असेंडेंट जो आप देख रहे हैं चार ओवर में नोटिस कर लेते हैं आप, शुरू के दो ओवर में नोटिस हो जाता है कि कौन स्ट्रॉन्ग चल रहा है। तो अगर असेंडेंट बैटिंग कर रहा है तो आपको रन लाइन्स छः ओवर की यस करवानी है, ठीक है। और उसके बाद अगर आप जो दस ओवर की करवाते हैं, पंद्रह ओवर की करवाते हैं, तो उसको थोड़ा हाई आने के बाद नोट करवा दीजिए। तो ये अपना इनिशियल फेस है दस पंद्रह से दस उनचास के बीच में ए एस सी डोमिनेट कर रहा है। और मैच के मैच के लिए भी अपने लिए ये बहुत अच्छी बात होगी। ए एस सी डोमिनेट करेगा तो ऑड्स में फ्लक्चुएशन आएगा, आपको पता पड़ जाएगा कि कौन अभी डोमिनेट कर रहा है। उस हिसाब से आप टीम ले सकते हैं। डी एस सी को ले लेंगे आप टेन फोर्टी नाइन के पास, या कभी भी लो ऑड्स बीच में आ जाते हैं तो। अब अगर अपन बात करें कि टेन फिफ्टीन से टेन फोर्टी नाइन के बीच में अगर कोई ए एस सी डोमिनेट कर रहा है और बीच में कोई फ्लक्चुएशन आ जाता है और दो विकेट आ जाते हैं एस सी के खेलते खेलते, या ए एस सी बॉलिंग कर रहा है तो दो तीन चौके छक्के पड़ जाते हैं या रन की रेट ज़्यादा हो जाती है, तो अब यहाँ वाइसा वर्सा कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस हो जाता है। तो यहाँ पर टीम का विनर चूज़ करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो आप विनर पे नहीं जा सकते हैं, आपको देखना पड़ेगा। अगर एक टीम दूसरे टाइम के टीम के टाइम में एंटर हो रही है तो दूसरी टीम भी पहले के टाइम में एंटर होगी, ठीक है। ये बात आपको नोटिस करनी है यहाँ पे। अच्छा, टेन फोर्टी नाइन से इलेवन ट्वेंटी नाइन काफ़ी चालीस मिनट है ये भी। इसमें D S C high comeback कर रहा है, बहुत हाई कमबैक डी एस सी का कमबैक है, मगर ए एस सी हिकअप्स देता रहेगा और ए एस सी हिकअप्स नहीं देता है और कंसिस्टेंटली डी एस सी ही डोमिनेट करता है। तो वो भी आपको नोटिस करना है कि ए एस सी ने इंटरफेयर नहीं किया है, मतलब ए एस सी का रोल डी एस सी ने गायब कर दिया है। तो यहाँ पर भी वाइसा वर्सा कॉन्सेप्ट लग जाएगा। तो बारीकियों को आपको देखना है कंसिस्टेंटली कि कौन डोमिनेट कर रहा है, कौन बीच में हिकअप्स दे रहा है, नहीं दे रहा है, ऐसा नहीं जा रहा है मैच। अगर टेन फिफ्टीन से टेन फोर्टी नाइन के बीच में ए एस सी पूरा डोमिनेट नहीं कर रहा है, बीच में हिकअप्स आ रहे हैं, तो मतलब आप समझ लो ए एस सी के टाइम में डी एस सी एंटर कर रहा है, तो डी एस सी के टाइम में भी ए एस सी एंटर करेगा। तो उससे ये बातें मैच के लिए बहुत फेवरेबल होती हैं। मैच आप उस तरीके से ले सकते हैं। और इलेवन ट्वेंटी नाइन से ट्वेल्व ट्वेंटी फोर के बीच में ए एस सी कम बैक करेगा। देखिए पूरा एक घंटा है, ए एस सी कम बैक करेगा, सुपर्बली सुपर्बली ए एस सी कम बैक कर रहा है। तो रन लाइन्स को आप ए एस सी के बेसिस पे जो भी ए एस सी का रोल है उस समय यस और नो करवा सकते हैं, वो आप देख लेंगे, ठीक है। इलेवन ट्वेंटी नाइन आप देखते ही हैं कि टेन फिफ्टीन से करीबन इलेवन थर्टी तक फर्स्ट इनिंग चलेगी और ट्वेल्व ट्वेंटी फोर में सेकंड इनिंग का पावर प्ले या सेकंड इनिंग के दस ओवर तक बात पहुंच जाएगी। तो आप देख सकते हैं एस सी का जो रोल होगा उस हिसाब से आप उसको यस और नो करवा देंगे। ट्वेल्व ट्वेंटी फोर से एंड तक डी एस सी डोमिनेट करेगा हाई।
हाई डोमिनेट करेगा, ए एस सी जर्क देता रहेगा मगर डी एस सी डोमिनेट करेगा वहाँ पे। तो यहाँ पर जो बर्थ चार्ट है वो भी डी सी विन को ही दिखा रहा है, डी एस सी विन को ही दिखा रहा है, ठीक है। तो लास्ट में अप डाउन है, तो इसमें मैं आपको बताऊंगा कि रन लाइन्स तो मैंने आपको बता दी। मैच आप देख लीजिए लो ऑड्स पे अगर लेंगे तो दोनों साइड आ सकता है ये, बस आपको ये ऑब्जर्व करना है कि वाइसा वर्सा कॉन्सेप्ट होगा तो उससे विनर चेंज हो सकता है। आपको देखना है एएससी के शुरू में, एएससी के टाइम में अगर डीएससी एंटर हो जाता है तो डीएससी के टाइम में भी एएससी एंटर होगा, ठीक है। और दोबारा एएससी आ रहा है उसके टाइम में डीएससी एंटर हो रहा है तो डीएससी के टाइम में एएससी एंटर होगा तो उससे विनर चेंज हो जाएगा। आपको खुद अंदाज़ा लगा लेना ये, या आप हमें मैसेज कर सकते हैं six three seven eight one six nine six four two. ये बैटिंग पर्पज़ के लिए हमने नहीं दिया है, हम हमने एस्ट्रोलॉजिकल स्किल्स को बढ़ा रहे हैं इसलिए हमने दिया है। और एस्ट्रोलॉजिकल एनालिसिस किसी को भी सीखना है तो के P astrology हमारा चैनल है, के P astrology, और उस पर आप हमें बता सकते हैं, पूछ सकते हैं हमसे। कोई भी क्लासेस हमारी ऑन है के P astrology की, तो आप बात कर सकते हैं। और बीच में कोई भी है आपको कोई डाउट होता है तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं six three seven eight one six nine six four two पे, ठीक है।